वेल स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Delhi Polytechnic 2023 के सभी कोर्सेज के Eligibility Criteria के बारे में। तो फाइनली स्टूडेंट, आज की जो हमारी वीडियो का टॉपिक है इसके अंदर हम एक्सप्लेन करेंगे कि जो भी आपका फुल टाइम डिप्लोमा होता है, मतलब जितने भी आपके कोर्सेज होते हैं, जैसे फुल टाइम डिप्लोमा होता है, Part time डिप्लोमा होता है, ठीक है, और आपका लेटरल एंट्री होता है, तो इन सभी के लिए क्या Eligibility Criteria है, ठीक है। लेटरल एंट्री का मतलब मैं आपको समझाता हूँ। लेटरल एंट्री का मतलब ये है कि आपका जो एंट्रेंस एग्जाम, मेरा मतलब है जो आपका कोर्स होगा ना, वो टू ईयर का होगा, इसको हम बोलते हैं लेटरल एंट्री। और बाकी स्टूडेंट जो आपका फुल टाइम डिप्लोमा होता है उसमें जो आपका डिप्लोमा होता है ना वो तीन ईयर का होता है, ठीक है, रेगुलर बेसिस पर, दोनों में रेगुलर बेसिस पर ही है। लेकिन जो Part time डिप्लोमा होगा इसमें भी तीन साल का ही होता है, लेकिन ये आपका Part time है, यानी कि आपको इवनिंग में जाना होगा, ठीक है, आप ये समझ सकते हैं बस। तो चलिए स्टूडेंट हम स्टार्ट करते हैं और मैं आपको सारी चीज़ें बताता हूँ कि क्या एलिजिबिलिटी रहती है, फुल टाइम वालों के लिए क्या एलिजिबिलिटी रहेगी, ये Part time वालों के लिए क्या एलिजिबिलिटी रहेगी, लेटरल एंट्री वालों के लिए क्या एलिजिबिलिटी रहेगी, तो सारी चीज़ें हम एक्सप्लेन करेंगे। और जो भी आपका फुल टाइम डिप्लोमा है इसके अंदर दो टाइप के आते हैं, एक तो इंजीनियरिंग कोर्स होते हैं, दूसरे आपके डिजाइन ओरिएंटेड कोर्स होते हैं। तो सभी की हम क्वालिफिकेशन आपको एक्सप्लेन करेंगे कि Minimum Qualification कितनी होनी चाहिए। तो सबसे पहले स्टूडेंट हम अपनी पीडीएफ को ओपन कर लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारे पास पीडीएफ है। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ स्टूडेंट, हमने एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन अपने एप्लीकेशन पर स्टार्ट कर दी है, ज़्यादा वेट मत करिए, सभी स्टूडेंट ज्वाइन हो जाइए। और किसी को अगर किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत आती है, ठीक है, कोर्स ज्वाइन कर ले करने से रिलेटेड या फिर किसी भी चीज़ से रिलेटेड, तो आप सिंपल इस नंबर पर कॉल कर लीजिएगा seven two nine one eight nine two three, ठीक है, सेवन टू, ये हमारा हेल्पलाइन नंबर है, आप इसके ऊपर कॉल कर सकते हैं। लास्ट में टू है आपका, इस पर कॉल कर सकते हैं और जो भी आपके डाउट्स है ना वो हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। जो भी आपके डाउट्स वगैरह होंगे वो क्लियर कर लीजिए, ठीक है। आपको अगर कुछ पूछना है, जैसे मान लीजिए किसी भी चीज़ में आपको दिक्कत लगी तो सीधा कॉल करोगे, आपको बता दिया जाएगा। और अगर आपको कोर्स भी ज्वाइन करना होगा तो आप यहीं से करेंगे, राइट। अगला देखिए नेक्स्ट यहाँ पे स्टूडेंट क्या है, देखिए सबसे पहले मैं आपको एलिजिबिलिटी मेंशन कर देता हूँ। यहाँ पे देखो फुल टाइम में दो टाइप के कोर्सेज हैं, फुल टाइम डिप्लोमा में दो टाइप के कोर्सेज है। यहाँ पे एक तो इंजीनियरिंग कोर्सेज है आपका, जिसमें mechanical, civil, chemical, computer science ये सब कुछ आता है। दूसरा जो आपका कोर्स है वो कैसा है आपका नॉन इंजीनियरिंग कोर्स है, जैसा कि आप देख सकते हैं नॉन इंजीनियरिंग डिप्लोमा प्रोग्राम है। इसके अंदर आपके जितने भी डिजाइन के कोर्सेज होते हैं ना, जैसे आपका आर्किटेक्चर हो गया, फैशन डिजाइनिंग हो गया, इंटीरियर डिजाइनिंग हो गया, तो ये सभी इसके अंदर आते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले स्टूडेंट मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे क्या इसके लिए एलिजिबिलिटी रहेगी। तो यहाँ पे स्टूडेंट देखिए, जितने भी आपके फुल टाइम में इंजीनियरिंग कोर्सेज हैं उनके लिए Minimum Eligibility Criteria यहाँ पे मेंशन कर रखा है। देखो कौन कौन से कोर्सेज है, automobile, chemical, civil, computer science, electrical, और मैं आपको बता देता हूँ जितने भी होंगे। देखिए यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, मैकेनिकल हो गया, प्रिंटिंग हो गया, टूल एंड डाई हो गया। तो ये सभी के सभी जो आपके कोर्सेज हैं ये आपके इंजीनियरिंग कोर्सेज, ठीक है, फुल टाइम डिप्लोमा में। तो इसके लिए जो Minimum Qualification होनी चाहिए, यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है कि आप क्लास टेंथ पास आउट होने चाहिए, और इन्होंने मेंशन कर रखा है क्लास क्लास टेंथ के साथ साथ आप सब मैथ में जो है ना, मैथ वाले सब्जेक्ट में पास होनी चाहिए। अगर आप मैथ के सब्जेक्ट में पास नहीं है तो आप इस फॉर्म को फिल नहीं कर पाओगे, ध्यान रखिएगा। मैथ्स में आप जरूर पास होने चाहिए, क्लास टेंथ में पास आउट हो, साथ में मैथ्स वाले सब्जेक्ट में कंपलसरी है, इसको और ध्यान रखिए। अगला स्टूडेंट देखिए नेक्स्ट हमारे पास क्या मेंशन कर रखा है, नॉन इंजीनियरिंग प्रोग्राम। तो जितने भी नॉन इंजीनियरिंग प्रोग्राम है, जैसे कि इसके अंदर कौन कौन से कोर्सेज आएंगे आपके, अप्लाइड आर्ट्स आएगा, आर्किटेक्चर आएगा इसके अंदर, और कौन सा आएगा, फैशन डिजाइनिंग आएगा, और कौन सा आएगा, इंटीरियर डिजाइनिंग आएगा। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे कॉस्मेटिक, कॉस्मेटिक एंड हेल्थ आएगा इसके अंदर, और आपका फार्मेसी आएगा। तो जितने भी कोर्सेज आपके हैं ना, तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्या मेंशन कर रखी है। तो सबसे पहले मैं फार्मेसी का आपको बताता हूँ क्योंकि ये अलग है। तो फार्मेसी वालों के लिए क्या है, यहाँ पे ट्वेल्थ क्लास की आपको क्वालिफिकेशन चाहिए, ठीक है, ट्वेल्थ क्लास की क्वालिफिकेशन चाहिए। ट्वेल्थ क्लास में या तो आपका पीसीएम हो, है ना, या फिर आपका पीसीबी है, तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हो। ध्यान रखना क्लास ट्वेल्थ की बात कर रहा हूँ मैं, क्लास ट्वेल्थ आपसे पास आउट होनी चाहिए, तो पीसीएम से या फिर पीसीबी से, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हो। ये आपका है डिप्लोमा इन फार्मेसी। बाकी जितने भी मैंने मेंशन कर रखा है, ये जो आपका कॉस्मेटिक वाला हो गया, बाकी जितने भी आपके डिजाइन वाले कोर्सेज हैं, इसमें आपको टेंथ पास आउट होने चाहिए। बस बस आप टेंथ पास आउट होने चाहिए, सिंपल सा ये लिखा हुआ है, आपको टेंथ पास आउट हो आराम से फॉर्म को फिल कर सकते हो। इसमें मैथ्स में पास होना कंपलसरी नहीं है। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गया, राइट। चलिए ये आपको क्वालिफिकेशन समझ में आ गया ना, जो भी एलिजिबिलिटी मैंने बताई है। अगला स्टूडेंट आपका है Part time डिप्लोमा। तो देखिए Part time डिप्लोमा वाले जितने भी बच्चे हैं, मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोगों के लिए सिर्फ दो ही यहाँ पे कोर्सेज है। एक तो आपका इलेक्ट्रिकल है, दूसरा आपका मैकेनिकल। I think civil भी होगा, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ, नहीं, सिर्फ दो ही कोर्सेज होते हैं Part time डिप्लोमा में, एक तो इलेक्ट्रिकल, दूसरा मैकेनिकल। तो इलेक्ट्रिकल के लिए इन्होंने क्या मेंशन किया है कि अगर आपको इलेक्ट्रिकल करना है Part time से या फिर मैकेनिकल, तो यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है कि मिनिमम एलिजिबिलिटी क्या है कि आप लोग को टेंथ पास आउट है, है ना। अगर आप टेंथ पास आउट है और टेंथ के साथ साथ अगर आप आईटीआई पास आउट हैं, दो साल का आईटीआई आपके पास होना चाहिए, तो आप इसके लिए एलिजिबल है। आप Part time डिप्लोमा आराम से फिल कर सकते हो, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, ठीक है, एक चीज़ और आप ध्यान रखिए, इसके अंदर मेंशन कर रखा होगा, या फिर या फिर इन्होंने मेंशन किया, यहाँ पे देखिए नीचे की तरफ आइए, या फिर इन्होंने मेंशन कर, कर रखा है कि candidate should have pass twelfth, आप ट्वेल्थ पास आउट होने चाहिए विथ यहाँ पे देखिए रिलेवेंट वोके, यहाँ पे लिखा है ना वोकेशनल सब्जेक्ट, तो कोई ना कोई आपके पास वोकेशनल सब्जेक्ट होनी चाहिए जिसमें जो आपके क्लास ट्वेल्थ में हो, ठीक है, इसको आप ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पे नीचे स्टूडेंट आप देखेंगे तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मेंशन कर रखी है जो आपको पता नहीं थी, यानी कि प्रीवियस ईयर बहुत सारे बच्चों को पता नहीं था, उन्होंने फॉर्म भर दिया और लास्ट टाइम पे उनका एडमिशन नहीं हुआ। तो ये आप ध्यान रखिए, अगर आपने आईटीआई कर रखी है, ठीक है, अगर आपने आईटीआई कर रखी है तो आपको ध्यान रखना है दो साल का आपको एक्सपीरियंस चाहिए, एक्सपीरियंस लेटर, आप किसी ना किसी कंपनी में काम करे हुए होने चाहिए, दो साल का आपको एक्सपीरियंस चाहिए होगा, ठीक है, प्रूफ आपको देना पड़ेगा, तभी आप Part time का फॉर्म भर पाओगे, नहीं तो नहीं भर पाओगे। तो Part time के लिए क्या क्वालिफिकेशन है कि आप क्लास टेंथ प्लस में आपने आईटीआई अगर कर रखी है, दो साल की आईटीआई होनी चाहिए क्योंकि एक ईयर की भी होती है ना, और साथ में आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है, दो साल का अगर आपके पास एक्सपीरियंस है किसी भी कंपनी में अगर आप जॉब करते थे उसका एक्सपीरियंस लेटर है, तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हो, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसके लिए भाई मैंने पहले ही आपको बता दिया है।
अगला स्टूडेंट नीचे की तरफ आएंगे तो नीचे की तरफ आने के बाद देखिए ये उन्होंने यही सारी चीज़ें मेंशन कर रखी है, नोट करके आप इसको पढ़ भी लीजिएगा, मैं इसकी पीडीएफ एप्लीकेशन पर प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। पूरी वीडियो देखिए पहले तो। यहाँ पे स्टूडेंट नीचे की तरफ आइए, यहाँ पे अगला क्या मेंशन कर रखा है, ये आपका है एडवांस डिप्लोमा, इसको छोड़ दीजिए, कम ही बच्चे करते हैं। यहाँ पे स्टूडेंट अगर आप नीचे की तरफ आएंगे तो मैं LE का और बताता हूँ आपको। तो जितने भी स्टूडेंट लेटरल एंट्री में एडमिशन लेना चाहते हैं, ये देखिए लेटरल एंट्री, तो ये मैं आपको बता दूँ सिर्फ और सिर्फ दिल्ली वाले जितने भी कैंडिडेट हैं, है ना, दिल्ली वाले कैंडिडेट के लिए होता है, बाकी किसी के लिए नहीं होता। इसके अंदर कौन कौन से कोर्स आते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं अप्लाइड आर्ट्स आता है, आर्किटेक्चर आता है, fashion designing, interior designing, automobile, chemical, ठीक है, सिविल हो गया, कंप्यूटर हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, मैकेनिकल हो गया, प्रिंटिंग हो गया, टूल एंड डाई हो गया। तो ये इतने आपके आते हैं सभी कोर्सेज। इसके लिए मिनिमम एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, तो आप ट्वेल्थ पास आउट होने चाहिए, ठीक है। अगर आप ट्वेल्थ पास आउट हैं और साथ में एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, मैथ्स जो है आपका, मैथ्स वाला सब्जेक्ट आपका होना चाहिए पास, उसमें आप जरूर पास होने चाहिए। और इन्होंने क्या मेंशन कर रखा है, या फिर या फिर आप क्लास टेंथ पास आउट हो, प्लस में आपके पास आईटीआई है, ठीक है, आपके पास आईटीआई है दो साल की, दो साल की आईटीआई होनी चाहिए। और मिनिमम कितने नंबर से आप पास आउट होने चाहिए इसके अंदर, सिक्सटी परसेंट आपके होने चाहिए, तो आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हो। कौन सा, लेटरल एंट्री का। तो लेटरल एंट्री की कंडीशन समझ में आ गई, आप ट्वेल्थ पास आउट होने चाहिए, ठीक है। और अगला क्या मेंशन कर रखा है कि या फिर आप टेंथ पास आउट हो और साथ में आपके पास आईटीआई हो। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो भी स्टूडेंट ट्वेल्थ पास आउट होगा तो उसको मैथमेटिक्स आपको सब्जेक्ट होना चाहिए, मैथमेटिक्स आपके पास जरूर सब्जेक्ट होना चाहिए, वरना फिर दिक्कत होगी, ठीक है, राइट। तो इसको ध्यान रखिएगा। तो स्टूडेंट मैंने आपको ये भी चीज़ें बता दी है। अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आप ज्वाइन करेंगे। देखिए जो भी लेटरल एंट्री में एडमिशन लेगा ना तो डायरेक्टली सेकंड ईयर में उसका एडमिशन होता है, जैसे कि आप देख सकते हो मेंशन भी है। तो देखो आपको अभी से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी है, ठीक है। खासकर मैं बता दूँ फुल टाइम वाले बच्चे, लेटरल एंट्री वाले बच्चे, आप सभी का एंट्रेंस एग्जाम होगा और एंट्रेंस एग्जाम बहुत ही कठिन आता है, ठीक है। मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। अगर आपको कोई भी डाउट में दोबारा नंबर रिपीट करता हूँ, seven two nine one eight nine two three seven two, ये हमारा नंबर, इसके ऊपर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। ये सेवन सॉरी सेवन थ्री है, या आपको इस तरीके से टू थ्री है, फिर सेवन टू है, तो आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करके पूछ सकते हो। मैं बताता हूँ कैसे आप कोर्स को ज्वाइन करेंगे और इसकी पीडीएफ आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे। तो उसके लिए आपको सिंपली प्ले स्टोर पर जाना है, आदर्श अकेडमी टू पॉइंट जीरो वाली एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। वेल स्टूडेंट, जैसे आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे ना तो आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखिए आपके पास मेंशन कर रखा है ऑफिशियल अपडेट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे स्टूडेंट आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपके पास ये ओपन हो जाएगा। और यहाँ पे वीडियो को खत्म करने के बाद, यानी कि मैं यहाँ पे कुछ टाइम में यहाँ पे इसको अपलोड कर दूंगा, जो भी Eligibility Criteria है ना तो वही नाम लिख के आ जाएगा आपका दो हज़ार तेईस Eligibility Criteria, राइट। अब मैं पीछे की तरफ आता हूँ, आपको कुछ चीज़ें और समझाता हूँ। अगर आपको एंट्रेंस एग्जाम का कोर्स परचेस करना है तो सबसे पहले आपको पेड कोर्स पे आना है, ठीक है। जैसे स्टूडेंट आप पेड कोर्स पे आएंगे तो एंट्रेंस एग्जाम का कोर्स दिख जाएगा। यहाँ पे ये इनरोल हो रखे हैं, इनरोल कर रखा है मैंने, इसलिए ऐसा नजर आ रहा है आपको। यहाँ पे बाय now का एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, और एक डेमो का ऑप्शन मिलेगा। तो डेमो पे आप जैसे क्लिक करेंगे ना तो इस तरीके से ओपन होगा, मैं आपको बताता हूँ ऐसा, ठीक है। तो इसमें से आप देख लीजिएगा मैथ्स का आपका मैंने पूरा पढ़ा दिया है अभी तक, ठीक है। इसके अंदर अभी बहुत सारी चीज़ें बाकी हैं, वैसे इसका पीडीएफ वगैरह देना बाकी है और बहुत सारी चीज़ें बाकी हैं। बाकी यहाँ पे देखेंगे तो आपका साइंस की कुछ वीडियो अपलोड हुई है अभी, जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया साइंस की कुछ वीडियो अपलोड हुई है। और बाकी जो आपका लॉजिकल रीजनिंग है पूरा आपका कंप्लीट आपको यहाँ पे मिल जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं पूरा आपका लॉजिकल रीजनिंग जो है वो एक तरीके से पूरा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। बाकी स्टूडेंट आपको पीछे की तरफ आना है, अगर आपको उसको बाय करना है, एंट्रेंस एग्जाम की बुक भी मैंने दे रखी है, अगर आपको इसको बाय करना है तो यहाँ पे आपका आएगा बाय नाउ का ऑप्शन, उसके ऊपर क्लिक करेंगे और फिर वहाँ पे आपको आएगा कूपन कोड अप्लाई करने का ऑप्शन, तो वहाँ पे आप लिख देंगे two double zero O double F, ठीक है। आपको ये सिंपल सा उसके अंदर लिख देना है। जैसे ही लिखेंगे अप्लाई करेंगे तो आपको हो जाएगा फोर नाइन्टी नाइन में। तो फोर नाइन्टी नाइन में सिर्फ दो सौ बच्चों के लिए, स्टार्टिंग के जितने भी दो सौ बच्चे इनरोल करेंगे ना उनके लिए सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन का। इसके बाद आपका ये प्राइस जो है सिक्स नाइन्टी नाइन रहेगा। तो सभी बच्चे यहाँ से अपने कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और बिल्कुल अपने एंट्रेंस एग्जाम के प्रिपरेशन को तैयारी कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा देर मत करिए, कोई फ़ायदा नहीं है, राइट। चलिए इस वीडियो को हम यहीं पे खत्म करते हैं, मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। पढ़ाई करते रहें, ऑल द वेरी बेस्ट.